सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग चैनल। तो मेरा नाम है असीम और आप लोग देख रहे हो Bodybuilding Insider. तो फ्रेंड्स, वो घड़ी आ चुकी है, अब सिर्फ एक ही दिन रह चुका है amateur olympia के लिए। और गाइज, ये वाली वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ जितने भी एथलीट्स को मैंने कवर करा है इस चैनल के अंदर, उन सभी की गाइज मैं आपको फाइनली आज मैं physique update देने वाला हूँ। और उससे पहले गाइज मैं इस वीडियो की शुरुआत एक पॉजिटिव नोट के साथ करना चाहता हूँ गाइज, कि जितने भी एथलीट्स कम्पीट करने वाले हैं amateur olympia के अंदर, जो कि अब सिर्फ एक दिन रह चुका है, गाइज मैं सारे एथलीट को बहुत बड़ा कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ, बहुत उनके हार्डवर्क की मैं रिस्पेक्ट करना चाहता हूँ गाइज। Because guys जितने भी एथलीट्स हैं, नो मैटर उनकी फिजिक इस टाइम पे किस तरीके से दिख रही है, मैं सारे एथलीट्स की इस टाइम पे गाइज रिस्पेक्ट करता हूँ, because उन्होंने बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करा है इस कॉम्पिटिशन के लिए। तो गाइज इस वीडियो को शुरुआत करने से पहले इस वीडियो को बहुत बड़ा लाइक they दीजिए, सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग चैनल। तो गाइज पहले एथलीट से हम लोग शुरुआत करते हैं जिसका नाम है Tarun Gill. और गाइज Tarun Gill ने अपनी लेटेस्ट physique update डाली अपने इंस्टाग्राम के अंदर, आप जैसे देख सकते हो गाइज उनका जो न्यू लुक है विदाउट बियर्ड लुक वो आ चुका है। और इसके अंदर गाइज वो अपनी वेस्ट को ज़्यादा हाईलाइट कर रहे हैं और वो ये शो करना चाहते हैं उनकी वेस्ट जो है उनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट होगी इस बार amateur olympia के अंदर। जैसे बहुत सारे लोगों ने Tarun Gill को क्रिटिसाइज़ किया था कि उनकी वेस्ट की प्रॉब्लम आएगी amateur olympia के अंदर, तो यही है गाइस वो अपनी वेस्ट को शो कर रहे हैं और वो ये इंडिकेट करना चाहते हैं कि उन्होंने अपनी प्रॉब्लम ठीक कर ली और वो amateur olympia के अंदर अपने वीक पॉइंट को स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनाकर आएंगे। डे वन की जर्नी से लेकर अब तक उन्होंने सबसे बेस्ट transformation उनका Tarun Gill का ही था गाइस। बाकी मेरे को उनकी फिजिक से जो मेरे को उनकी प्रॉब्लम्स है वो बात छोड़ के अगर मैं उनकी transformation की बात करूँ तो उनकी transformation काफ़ी बढ़िया थी। बाकी गाइस वो कैसा परफॉर्म करेंगे amateur olympia के अंदर वो हमको अगले दिन ही पता चलेगा, जो कि होगा चार दिसंबर को। तो चलिए गाइस हम लोग अपने अगले एथलीट की तरफ बढ़ते हैं गाइस। और गाइस मेरे को पता है ये एथलीट आप सभी लोगों के फेवरेट है और सिर्फ आप ही लोगों के फेवरेट नहीं है, ये मेरे भी फेवरेट है। और इनका नाम है the one and only Abhishek Yadav. और गाइस ये वाली वीडियो जो है मैं अपने होटल से बना रहा हूँ, तो शायद आपको ऑडियो क्वालिटी ना इतनी अच्छी लग रही हो। और गाइस Abhishek Yadav ने अपने इंस्टाग्राम के अंदर अपडेट डाली कि वो मुंबई लैंड कर चुके हैं। और गाइस आप लोग उनकी physique update इस फोटो के अंदर देख सकते हो। हालांकि उन्होंने अपनी full body physique update नहीं डाली है, पर आप गाइस उनकी आर्म्स देख सकते हो, उनकी वेन्स देख सकते हो, उनकी vascularity देख सकते हो फिजिक के अंदर। और गाइस आप देख सकते हो कि Abhishek Yadav ने इस टाइम पे नमक और पानी दोनों छोड़ रखा है, इसलिए गाइस जो उनकी फिजिक के अंदर vascularity और ड्राइनेस है वो आ चुकी है। और बाकी अपने वो इंस्टाग्राम के अंदर और भी अपडेट्स देते रहते हैं और उनकी अपडेट देखने के बाद मुझे ये भी पता चला कि वो मेरे होटल से काफ़ी ज़्यादा पास में रह रहे हैं। तो चलिए गाइस हम लोग अपने अगले एथलीट की तरफ बढ़ते हैं जिनका नाम है the unstoppable Sid, Siddhant Jaiswal. और गाइस siddhant jaiswal ने अपनी full body physique update हमको दी इंस्टाग्राम के अंदर। और गाइस जैसे कि आप देख सकते हो कि गाइस वो अपनी सिर्फ अपर बॉडी के शॉट्स नहीं डालते हैं, Siddhant Jaiswal अपनी फुल फिजिक को एक्सपोज करके डालते हैं। और गाइस यही चीज़ मेरे को उनके बारे में अच्छी लगती है कि वो कोई भी चीज़ हम लोगों से छुपाते नहीं हैं। और गाइस Siddhant Jaiswal इस टाइम पे बहुत बढ़िया लग रहे हैं, उनके मिड सेक्शन उनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, बाकी उनको मेंस फिजिक का एक्सपीरियंस भी है गाइस। काफ़ी ज़्यादा गाइस स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स होने वाले इस बार amateur olympia के अंदर, एंड नो डाउट कि Siddhant Jaiswal इस बार बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। और गाइस बहुत सारे लोगों ने उम्मीदें लगा रखी हैं कि Siddhant Jaiswal इस बार बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं। और गाइस जब मैं जाऊंगा amateur olympia 4 दिसंबर को, तो मैं यही एक्सपेक्ट करूंगा कि Abhishek Yadav और Siddhant Jaiswal का जजेस वन ऑन वन मुकाबला ज़रूर करें मेंस फिजिक कैटेगरी के अंदर। तो गाइस चलिए हम लोग अपने अगले बॉडी बिल्डर की तरफ बढ़ते हैं जिनका नाम है अमित पंघाल। और गाइस अमित पंघाल ने भी हमको इंस्टाग्राम के अंदर अपनी फुल बॉडी शॉट दिया है और अपनी physique update पोस्ट करी है उन्होंने। और गाइस जैसे कि आप जानते हो कि मेरी ओपिनियंस क्या थे उनकी फिजिक के बारे में, तो मैं यही कह सकता हूँ गाइस अभी भी मेरी सिर्फ वही कंप्लेंट्स हैं जो कि मेरी पहले उनके साथ कंप्लेंट थी कि साइज़ की कमी है उनकी फिजिक के अंदर, क्योंकि वो ओपन बॉडी बिल्डिंग के अंदर कम्पीट कर रहे हैं। ये बात याद रखिए गाइस। और ओपन बॉडी बिल्डिंग के अंदर साइज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और कंडीशनिंग इंपॉर्टेंट होती है, हर चीज़ इंपॉर्टेंट होती है उसके अंदर। तो गाइस देखते हैं कि अमित पंघाल कैसा परफॉर्म करते हैं amateur olympia के अंदर। और गाइस आप लोग कमेंट करके बताओ इस वीडियो के अंदर कि इस बारी ऐसा कौन सा बॉडी बिल्डर होगा जो कि सबसे ज़्यादा सरप्राइज करेगा हम लोगों को इस बारी amateur olympia के अंदर। तो गाइस मैं इंटरेस्टेड रहूंगा आप सभी लोगों के कमेंट्स जानने के अंदर। तो चलिए गाइस हम लोग अपने अगले बॉडी बिल्डर की तरफ बढ़ते हैं जिनका नाम है एहसान आलम। और गाइस एहसान आलम की फिजिक मेरे को बहुत अच्छी लगती है मेंस फिजिक के पर्सपेक्टिव से, because उनका बहुत अच्छा फ्रेम आता है और उन्होंने भी अपनी physique update अपने इंस्टाग्राम पे डाली है। और गाइस जैसे कि आप उनकी फिजिक देख सकते हो इस टाइम पे वो काफ़ी ज़्यादा फुल हैं, उनकी फिजिक के अंदर वॉल्यूम है इस टाइम पे गाइस। और मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट्स के अंदर कह रहे थे कि एहसान आलम की फिजिक के अंदर गायनो है, तो गाइस वो फिक्स कर पाते हैं कि नहीं कर पाते कंपटीशन से पहले वो मुझे पता नहीं, और हो सकता है गाइस अगर वो गायनो लेकर आए स्टेज के अंदर तो उनके पॉइंट्स भी डिडक्ट हो सकते हैं, because जजेस हर चीज़ देखते हैं मेंस फिजिक के अंदर। तो गाइस हम लोग देखते हैं कि एहसान आलम कैसा परफॉर्म करते हैं amateur olympia के अंदर। तो चलिए गाइस फाइनली अब हम लोग अपने आखिरी बॉडी बिल्डर की तरफ बढ़ते हैं इस लिस्ट के अंदर जिसको मैं कवर करने वाला हूँ, जिनका नाम है Rohit Khatri. और गाइस Rohit Khatri ने काफ़ी सारी अपनी physique update डाली अपने इंस्टाग्राम पे, और Rohit Khatri हम सभी लोगों को ये प्रूव करना चाहते हैं कि वो इस बारी अपना बेस्ट पैकेज लेकर आना चाहते हैं। हालांकि गाइस साइज़ की कमी है उनकी फिजिक के अंदर, पर वो ये शो करना चाहते हैं कि वो अपनी फिजिक के अंदर कंडीशनिंग लेकर आएंगे और स्ट्रक्चर लेकर आएंगे। तो गाइस इस चीज़ के अंदर अभी भी मेरे को डाउट है कि Rohit Khatri इतने कम टाइम के अंदर अपना ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट्स कर सकते हैं। तो गाइस वक्त ही बताएगा कि Rohit Khatri हम सभी लोगों को प्रूव रॉन्ग कर देते हैं कि नहीं कर पाते हैं। और मेंस फिजिक के पर्सपेक्टिव से भी Rohit Khatri की फिजिक के अंदर काफ़ी सारे इश्यूज लगते हैं। तो मैं यही उम्मीद करूंगा गाइस कि Rohit Khatri अपना बेस्ट पैकेज लेकर आए amateur olympia के अंदर और अपने लिए एक अच्छी प्लेसिंग सिक्योर कर लें। तो guys at the end of the day मैं यही चाहता हूँ कि जितने भी बॉडी बिल्डर्स हों अपना बेस्ट पैकेज लेकर आएँ और हम सभी लोगों को एक ऐसा मुकाबला देखने को मिले जो हम सभी लोगों ने कभी ना देखा हो। तो गाइस आप लोग लाइक करिए इस वीडियो के लिए नहीं, उन एथलीट्स के लिए जिन्होंने कि पूरा हार्डवर्क किया इस कंपटीशन के लिए, अपनी सारी चीज़ें दी हैं इस कंपटीशन के लिए गाइस।
Because guys body building कोई आसान स्पोर्ट नहीं है। और गाइस वंस अगेन सारे एथलीट्स के लिए मैं काफ़ी रिस्पेक्ट करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे एथलीट्स अपना बेस्ट पैकेज लेकर आएंगे। और गाइस ये वाली वीडियो आपको देखने को मिलेगी थर्ड दिसंबर को। और गाइस थर्ड दिसंबर को आपका प्रेस कॉन्फ्रेंस और एथलीट्स चेक इन होगा और फोर्थ दिसंबर को आपका प्री जजिंग होगा मेंस फिजिक और सारी कैटेगरीज का। तो गाइस फोर्थ दिसंबर को मैं जाऊंगा amateur olympia के अंदर और गाइस आपके लिए मैं जितना हो सके गाइस कंटेंट लेकर आता रहूंगा। तो गाइस जितने भी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि मैं लाइव कैसे देखूं, तो गाइस आपको जितना भी कंटेंट होगा आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। तो गाइस सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग चैनल। तो गाइस मैं आप सभी लोगों को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Till then take care and bye.